Yes, ready for dictation, start. उपसभाध्यक्ष जी, अंग्रेज़ी समझने वालों की संख्या दो प्रतिशत से ज़्यादा नहीं है विराम। यहाँ की दूसरी भाषाओं के जानने वाले कई करोड़ नागरिक हैं विराम। उसमें से अगर इस दो फ़ीसदी को काट दिया जाए तो शेष लोगों की जानकारी बढ़ाने के लिए तथा ज्ञातव्य देने के लिए आवश्यकता इस बात की है कि हम अपना सारा काम अपनी भाषाओं के माध्यम से करें और अंग्रेज़ी से केवल अनुवाद मात्र हुआ करे विराम। जैसा कि कई सदस्यों ने विचार व्यक्त किया है, सन उन्नीस सौ पैंसठ से हमारे देश की मुख्य राजभाषा हिंदी होगी और अंग्रेज़ी उसकी सहकारी भाषा बनी रहेगी विराम। मैं चाहता हूँ कि अभी से ऐसे कदम उठाए जाएँ कि देश भर में हिंदी के माध्यम के द्वारा यह कार्य सुचारू रूप से चलने लगे विराम पहरा। हमें कुछ आंकड़े दिए गए थे, उसमें बतलाया गया है कि प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो में हिंदी विभाग के सोलह कर्मचारी हैं विराम। मैं मंत्री महोदय को बतलाना चाहता हूँ कि सोलह वर्ष पूर्व भी इतने ही कर्मचारी थे विराम। इसमें कोई प्रगति नहीं हुई है विराम।
उर्दू विभाग में चार सूचनाधिकारी हैं और हिंदी में केवल एक, जबकि अंग्रेज़ी में पंद्रह बीस सूचनाधिकारी मुकर्रर हैं। विराम। जबकि हिंदी का इतना बड़ा काम हमारे देश में हो रहा है, हर काम हिंदी माध्यम से हो रहे हैं। विराम पैरा। अध्यक्ष महोदय, मैं तो आपको बधाई दूँगा कि आपकी लोकसभा में हिंदी के काम में बहुत उन्नति हो रही है और अगले सत्र से हिंदी और अंग्रेज़ी दोनों में आप साथ साथ अनुवाद दिलाया करेंगे। विराम। अगर इस काम में सूचना मंत्रालय पिछड़ा बना रहे अपनी भाषा संबंधी नीति के संबंध में तो यह बड़ा असंतोषजनक, आश्चर्यजनक तथा दुखदाई होगा। विराम। इसलिए मैं चाहता हूँ कि सूचना मंत्री इस प्रतिवेदन पर तो ध्यान दें, जिसके लिए वे बधाई के पात्र हैं। साथ ही साथ कोशिश करें कि हिंदी माध्यम द्वारा ज़्यादा से ज़्यादा काम होने में प्रगति हो सके। विराम और।